हिंदू धर्म में मानेता है कि देवी देवताओं का पूजा अर्चना विधी विधान तरीके से भक्तों के द्वारा किया जाता है लिकिर ऐसा कभी नहीं सुना होगा आपने कि किसी डायन की पूजा भी लोग करते हों इतिहास गवा है कि रमायन गीता पूरान में भी देवी देवताओं के पूजा अर्चना का ही जिक्र किया गया है और ऐसा कहीं नहीं है कि कहीं भी डायन की पूजा के लिए बताया जाता हो लेकिन यह सच है देखी हमारे इस स्पेशल रिपोर्ट में वर्सो से स्थापित डायनमा की प्रतीमा पर बड़ी संख्या में तूर दराज से लोग आकर अपने अपने विधी विधाम से पूजा करते हैं और ऐसी मानिता भी है कि जोबी भक डायनमा से मुरादे मांगते हैं उसकी मुरादे पूरी हो जाती है डायनमा की पतीमा संतकभी नगर में स्थापित है या अनोखी बात रमायन गीता और पुरान को भी पीछे छोड़ दिया है संतकभी नगर जनपत मुख्याले से लगवक 15 किलो मीटर दूरी पर इस्थेद भगवानपुर गाउं में वर्सों से डायनमा की पतीमा पर पूजा अर्चिना होता चला आ रहा है मानेता है कि पूरू में बारिश नहीं हो रही थी गाउं के लोगों ने डायनमा की पूजा की और जमा जम बारिश होई तब से डायनमा की पूजा अर्चिना होने लगी और मा की पतीमस थापित की गई अब गाउं के साथ साथ दूरदराज से भक्त डायन मा की चर्णों में शीश नवाने पहुचते हैं बताया याभी जाता है कि जिनकी मुरादे पूरी हो जाती है पर डायन मा का भक्त हो जाता है अग तक तो आपको अंदाजा लग गया होगा कि सच में कहीं डायन मा की पूजा होती है हाला कि इस डायन मा की प्रतिमा पर पूजा अर्चना की चर्चा इन दिनों जोरो पर चल रही है क्या मानेता क्या है बिसेज कर अरे जोन सब जोन जिकर जीव खुसी आवे कथा मान दे रमायर मान दे आओकाना कराही मान दे पुजा ओमला हो जोन बीस वास बज्य कई देहले हैं जो मान देर अच्छा करती हैं वह बाग कि आप कुछ कह देहल गए तो हर पूरा हो गए लुह चड़ाई कब से होता है पूजा कहां कहां से लोग आते हैं क्या विशेश कर मानेता है अरे यह सातो पूरवा में जेकर भाला भाईल बस अब ही आवाला चड़ा वाला बजा वाला आपन नाज करा वाला यहां जेकर जैसन मानता रहा लता हूं तैसन हो